नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का UttarakhandPost पर। मैं हूं अमित। मोदी सरकार ने नई शिक्षा नीति को मंजूरी दे दी है। नई शिक्षा नीति से शिक्षा के स्तर में क्या बदलाव होगा, साथ ही छात्रों को इससे क्या फायदा होगा, तो चलिए जानते हैं। मानव संसाधन विकास मंत्रालय का नाम बदलकर शिक्षा मंत्रालय कर दिया है। नई शिक्षा नीति में 10+2 के फॉर्मेट को पूरी तरह खत्म कर दिया गया है। अब इसे 10+2 से बांटकर 5+3+3+4 फॉर्मेट में ढाला गया है। शिक्षकों के साथ-साथ अभिभावकों को भी जागरूक करने पर जोर। प्रत्येक छात्र की क्षमताओं को बढ़ावा देना प्राथमिकता होगी। वैचारिक समझ पर जोर होगा, रचनात्मकता और महत्वपूर्ण सोच को बढ़ावा मिलेगा। छात्रों के लिए कला और विज्ञान के बीच कोई कठिनाई अलगाव नहीं होगा। नैतिकता, संवैधानिक मूल्य पाठ्यक्रम का प्रमुख हिस्सा होंगी। 2040 तक सभी उच्च शिक्षा संस्थानों को मल्टी सब्जेक्ट इंस्टीट्यूशन बनाना होगा। मल्टी सब्जेक्ट इंस्टीट्यूशन में 3000 से अधिक छात्र होंगे। 2030 तक हर जिले में या उसके पास कम से कम एक बड़ा मल्टी सब्जेक्ट हाई इंस्टीट्यूशन होगा। संस्थानों का पाठ्यक्रम ऐसा होगा कि सार्वजनिक संस्थानों के विकास पर उसमें जोर दिया जाए। संस्थानों के पास ओपन डिस्टेंस लर्निंग और ऑनलाइन कार्यक्रम चलाने का विकल्प होगा। सभी तरह के डीम्ड और संबंधित विश्वविद्यालय को अब सिर्फ विश्वविद्यालय के रूप में ही जाना जाएगा। बौद्धिक, सामाजिक, शारीरिक, भावनात्मक और नैतिक सभी क्षमताओं को एकीकृत तौर पर विकसित करने का लक्ष्य। नई शिक्षा नीति में संगीत, दर्शन, कला, नृत्य, रंगमंच उच्च संस्थानों की शिक्षा के पाठ्यक्रम में शामिल होंगे। स्नातक की डिग्री 3 या 4 साल की अवधि की होगी। एकेडमी बैंक ऑफ क्रेडिट बनेगी। छात्रों के परफॉर्मेंस का डिजिटल रिकॉर्ड इकट्ठा किया जाएगा। 2050 तक कम से कम 50% शिक्षार्थियों को व्यावसायिक शिक्षा में शामिल होना होगा। गुणवत्ता, योग्यता अनुसंधान के लिए एक नया राष्ट्रीय शोध संस्थान बनेगा। इसका संबंध देश के सारे विश्वविद्यालय से होगा।
तो ये थी नई शिक्षा नीति। बाकी उत्तराखंड की तमाम खबरों के लिए आप हमारी website Uttarakhand post dot com पर विजिट कर सकते हैं। साथ ही उत्तराखंड के रोचक वीडियो के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही हमारे Facebook पेज को भी जरूर लाइक करिए। नई शिक्षा नीति को लेकर आपकी क्या राय है हमारे कमेंट बॉक्स में बताना ना भूलें। फिर मुलाकात होगी, धन्यवाद।